आपका फेस बहुत बड़ा है क्या आप भी फेस के बहुत ज़्यादा बड़ा दिखता है ऐसा बड़ा शरीर आपका पतला है लेकिन फेस बहुत बड़ा दिखता है फेस को पतला करना चाहते हैं, फेस फेट को रिड्यूस करना चाहते हैं तो ये वीडियो इस्पेशली आपके लिए है तो आज मैं आप लोगों को बहुत ही एक अच्छी सी एक्सराइज बताने जारी हूँ वो है फेस की एक्सराइज मैं डबल चिन की, मेरा शोट गया था, उसमें देखेगा, उसका डीटेल भी मैं बनाऊंगी और आज मैं जो बताने जारी हूँ, वो फेस फेट को कैसे कम किया जाए कि हमारा जो यह फेस फेट है, फेस बहुत बड़ा बड़ा दिखता है, उसको कैसे हम रिड्यूस करें तो इसके लिए यह बिल्कुल भी जरूरी नहीं है, कि आप शरी से मूटे दिखते हैं, तो फेस भी आपका मूटा दिखेगा तो उसको enjoy करते हुए करिएगा, एक exercise जो कर रहा है, जैसे एक type की exercise आप कर रहा है तो उसको कम से कम आप एक से दो मिनट करेंगे एक exercise, कुछ second का बस break लेंगे उसमें, अगला step जब करेंगे उसमें आप थोड़ा सा gap ले सकते हैं, break ले सकते हैं, कुछ seconds ले सकते हैं जादा लेकिन अगर आप एक ही तरीके की exercise अगर आपकी complete नहीं हुई है, तो उसमें बहुत लंबा, break मत लीजेगा, कुछ second का बस break लीजेगा ठीक है, तो शुरू करते हैं, और सारी exercise जो हैं, बहुत effective हैं, कम से कम, दो से तीन दिन के बाद ही आपको इसका effect दिखने लगेगा तो चलिए शुरू करते हैं, और ये बहुत funny exercise है, कोशिश करिए, ये वले exercise जब भी करिए, तो अकेले में करिए, वहाँ कोई नहीं हो, तो कोई बात नहीं है, क्योंकि उसको देख कि आपको हसी आ सकती है, और ये बहुत, और enjoy करते हैं exercise करिए, तो मैंने ये दो दिन से ये exercise की थी, मुझे लगा कि हाँ, ये effective है, इसलिए मैं आज आप लोंको बता रही है, तो चलिए शुरू करते हैं, तो पहली exercise जो है, आपको अपने मूँ को खुब बड़ा सा खोलना है, और जैसे कुछ खाते हैं, लेकिन ऐसे नहीं, पूरा खोल किये, खाना है, और ये इसमें आपको फेस में दर्द होगा, बिल्कुल होगा, exercise है, थोड़ा सा दर्द तो होगा, तो चलिए शुरू करते हैं, गर्दन को उपर करेंगे, आप समान को देखेंगे, और आप देखेंगे ये चीज खिशना शुरू होगया, 10 सकेंड तक किया, कुछ सकेंड का ब्रे ये पूरा खिस्ता है, इसमें, दर्द होगा, इसका मतलब exercise असर्द कर रही है, धीरे थीरे आदुद पर जाएगे, फिर नहीं पेन होगा, दूसरे exercise है, हम अपने मुँ में खुब धेर सारी हवा भरेंगे, और जैसे कुल्ला करते हैं इधर इधर, वो करेंगे, फिर यहाँ पे और यहाँ पे, ठीक है, पूरा उस हवा से प्रिशर रत देंगे, तो पहले मुँ में हवा भर लेते हैं, इसी तरीके से करेंगे, मुँ में हवा भरेंगे, एक बार इधर हवा को ले जाएंगे, एक बार इधर ले जाएंगे, उपर यहाँ प्रिशर डालेंगे, यहाँ डालेंगे, इसी तरीके से एक बार हवा भरके, हम तीन बार यह exercise करेंगे, यह जो लाफ लाइन वगर है, और बहुत लोगों को यहां पर ऐसे रिंकल्स यहां पर आते यह भी ठीक होता है और फेस का फेट बहुत तेज इससे रिडियूस होता है तीसरी एक्सराइज है हम जितना हो सकता अपनी जीब को बाहर निकालेंगे ठीक है और यहां पर प्रेशन लगेगा अपने मूँ को पूरा खोलेंगे फिर बंद कर लेंगे पूरा खोलेंगे फिर बंद कर लेंगे जितने बहुत बहुत कर लेंगे रिलेक्स ही जाएए जितने खिलेंगे यह एक्सराइज को रिड्यूस करती है फेस फैट को हम पतले होते हमारा फेस बड़ा दिखता है तब भी हम मूटे लगते हैं तो आप यह कत्ता ही ना समझे कि आपकर शरीर पतला होगा तो आपकर चेहरा पतला होगा आप शरीर की एक्सराइज करना है फेस की ने उसे फेस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ने माला फेस की फेस की फैट को रिड्यूस करने के लिए आपको फेस की एक्सराइज करनी ही पड़ेगी और फिर उसके बाद देखिए आपको कितना इफेक्ट होता है मैं इसमें अपनी कुछ दिन पहले की भी फोटो लगा दूँगी और अभी की भी फोटो लगाऊंगी देखे कितना फरक पढ़ ला है डबल चिन की exercise होड़ी अलग है, face fat की exercise अलग है काम दोनों करती हैं लेकिन चिन की exercise जो होती है, डबल चिन की वो आपके यहां की fat को नहीं कम करेगी लेकिन यह जो face की exercise, face के fat को कम करने की यह जो है आपके double chin को भी कम करेगी और face के भी fat को कम करेगी अगर आपको पतला दिखना है, चेहरों को सुन्दा सुडॉल दिखाना तो exercise आपको करने पड़ेगी, तो आप कुछ नहीं मेरा ही effect देख सकते हैं आज से मैंने एक और चीज़ शुरू की है, ग्लास में एक ग्लास मानी लेकि उसमें मैंने सोट डाली, डिस्को की dry ginger भी कहते हैं और उसमें आदा नीबू नी चोड़के वो मैंने पिया है, देखते हैं उसका क्या effect होता है, फिर मैं उसको बताती हूँ आप लोगों को क्योंकि मेरा भी बहुत जादा effect बढ़ गया, double chin बढ़ गया, अब देखिए कितना भी करने भी न, बस इतना सा आ रहा है, बहुत कम आ रहा है और पहले बहुत जादा देखिए, हलका हलका सा यहां से कम होने लगा है यह जीज़, आप लोगों इसको करिए, यह effect जरूर करेगा, आप मेरे साथ साथ भी कर सकते हैं, बाद में भी कर सकते हैं, मेरे बताने का तरीका अच्छा लगता है, आपको effect हो रहा है, तो please comment जरूर करिएगा, और like करिएगा, और नहीं अच्छा लग रहा है, तो dislike करिएगा, पता तो चलना चाहिए न, कि अच्छा बता रही हूँ की नहीं, और चैनल को subscribe कर दीजेगा, अच्छा लग रहा है तो, वीडियो देखने के लिए thank you, फिर मिलते अच्छी से वीडियो में, अपन ध्यान रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा, सहसर ये निरोग रहिए